नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का इस लेक्चर वीडियो में स्वारत हैं दोस्तों हम बात कर रहे थे interpretation of structural model तो यह हमने अभी पिछले lecture में model बनाया था structural model और फिर इसको हमने test किया था और यह जो model है basically theory of plant behavior के based है और इसी से हमने अपने results निकाले थे दो form देख रहे हैं हम यहां पर देखे एक तो unstandard estimates और दूसरा है हमारा standardized estimates देखे यह standard form में सारे value यह 1 से कम होगी है ना जब standard form होगा तो उसका मतलब है कि जो regression coefficient की value है वो vary गरेगी minus 1 से plus 1 के बीच में ठीक है यह हमारा standard form है यह देखे इसमें value हमारे जाद आसर ठीक है यह सारी value जाद आ रही है इसको हम थोड़ा सब छोटा भी कर सकता है इस तरीके से जिससे हम इसको समझ सकें और हमारे पास इसको छोटा यह बड़ा करने का यह तरीका है हम बात करें थे interpretation की यह जो हमारे पास interpretation आया है इस model का इसको one by one हम लोग करते हैं तो पहले तो हम यह समझेंगे कि यह जो model है दी model is recursive दो तरीके के model होते है recursive और non recursive नॉन recursive model वो हते हैं जिसमें हम feedback भी लेते हैं जैसे feedback यह देखिए अभी यह केवन वन वे जब हम इसका feedback लेंगे परचेज बीवेर का परचेज intention में तो यह हमारा model नॉन recursive model बन जाता है हालकि हमारे जितने भी social sciences की research में 95% हमारे जो model होते है वो recursive model होते है ठीक है देखिए अगर कोई चीज समझ में भी नहीं आती है तो हम इसको double click करके समा सकते हैं फिर है variable summary कितने variables हैं हमारे पास तो variable देखिए पहले observed और endogenous variables observed observed variable का मतलब है कि जो हमने अपने जो measured variables हैं वो हमारे observed variable है तो वो कितने दे 17 और endogenous यह इसमें देखिए observed और endogenous लिखावा है endogenous का मतलब dependent variable तो इसका मतलब यह हमें समझना है यह देखिए यह हमारे पास 4 3 4 3 3 total 17 है यह है observed observed का मतलब है यह questions हमने लिए और endogenous यह देखिए यह जो term यहाँ पर देख रहे हैं अपर endogenous variable का यहाँ पर मतलब है कि 81 82 83 84 यह जो हमारे चार questions हैं यह हमारे depend हैं किसके ओपर attitude के ओपर ठीक है न तो यह arrow इसलिए इधर है जिस यह arrow जिसकी तरफ होता है वही variable हमारा depend होता है ऐसी देखिए यह हमारा dependent variable हमेले एस वन एस एन टू एस एन थी सारे हमारे पास हमें dependent variable हैं और ऑब्जर्ड का मतलब जो questions हैं हमारे इसको हम अब्जर्ड वेरिबल भी कहते हैं और अन अब्जर्ड हमारे कौन से वेरिबल है यह देखिए यह हमारे अन अब्जर्ड वेरिबल है अब देखिए दोस्तों इसमें फिर है अन अब्जर्ड एंडोजीनियस वेरिबल देखिए एक तो अन अब्जर्ड है और फिर इसमें लगा लिए अन अब्जर्ड वेरिबल है वैसे तो पांच अन अब्जर्ड वेरिबल है यह भी अन अब्जर्ड अन अब्जर्ड लेकिन यह जो तीन है attitude subjective norms perceived viewer यह जो variable है हमारे यह observed तो है unobserved है लेकिन यह है exogenous लेकिन यह वाले जो variable हैं दोनों यह endogenous variable हैं दोनों unobserved endogenous variable यह देखी यह जो यहाँ पर लिखावाना unobserved endogenous independent variable कौन कौन से है परचेज intention and purchase behavior एक बार हम फिर से देख लेए purchase intention and purchase behavior दोनों हमारे variable endogenous भी है और इसके साथ unobserved फिर देखिए unobserved exogenous variable unobserved हमारे कौन से है जैसे हमने बताया तीन हो रहे हैं देखिए एक तो यह attitude एक subjective norms और एक तीसरा है perceived behavior control तो यह जो तीन variable है मारे पास attitude subjective norms और perceived behavior control यह तीनों के तीनों unobserved है और unobserved के साथ exogenous यह देखे कहीं लिखा होगा unobserved exogenous variable इसके साथ तो कौन कौन से है unobserved e1 e2 e3 ठीक है subjective norm यह भी एक हमने लिए है दो लिए थे ना perceived behavior का error term लिए था हमने और एक subjective norm का यह देखिए है यह diagram में e1 e2 e3 e4 e5 यह कितने total e17 और यह e20 और e21 वैसे हमें यह e18 और e20 लिखना चाहिए था 17, 18, 19 खेर नाम हम कुछ भी दे सकते हैं तो यह जो है हमारे पास यह error term है और यह जो unobserved है चोंकि इनकी value भी हमें मालूम नहीं है unobserved है और exogenous है ठीक है जो भी आगे find करेंगे अब हमें इस table को पढ़ना जरूरी है इस table का मतलब क्या है एक एक line का मतलब क्या है number of variables in your model कितने है 41 ठीक है 41 कैसे है जरा हम जरा देख लें इसको 41 कैसे है यह कौन से variable बोले थे इनोने number of variables in your model 41 देखे 17 तो यह हो गए error और 17 हमारे पास यह हो गए तो कितने होगे 41 देखे 41 लिखा लोने 41 अब इसमें से 41 को कैसे बाइफर के लोने number of variables कितने 17 अब्जर्ड का मतलब कि number of questions हमने कितने नहीं थे 17 नहीं तो थे question 81 82 83 SN1 SN2 यह टोटल सत्रे थे हैं और यह पांच हमारे अन अब्जर्ड वेरिबल हैं इसको भी हम यहां पर देख लेते हैं अब क्या है इसके बाद देखिए number of unobserved variables number of unobserved variable जिनको हम direct find नहीं कर सकते हैं यह है 24 कैसे हैं जरा count कर लेते हैं 24 कैसे होए यह देखिए 5 तो यह होगे unobserved 4 यह हम कह सकते हैं कि जितने हमारे items हैं उतने error variance term है हमारे पास तो 17 तो यह होगे 18 19 और 19 के साथ 4 हो रहे हैं 1 2 3 4 5 तो 24 हो गए देखिए कितने हैं यह आगे 24 number of यह unobserved variable हमारे पास है 24 फिर यह number of exogenous variable exogenous तो हमारे इंडिपेंडेंट होगे एक तरह किसे exogenous एक्सोजीनियस इंडिपेंडेंट देखिए कितने हैं एक तो यह हो यह सत्रा तो यह होगे एक दो तीन चार पांच सत्रा और पांच बाइस एक तो यह एरेटा में सारे यह भी exogenous ही है और यह 17, 18, 19 और 19 के बाद 20, 21, 22 तो इस तरीके से हमारे पास 22 हमारे पास number of exogenous variable आ रहे हैं फिर है औस नंबर ऑफ एंडोजीनियस व एरीवल ऑएपन ही हैं डिपेंडेंट वरीवल कितने हैं डिपेंडेंट कितने है 17 तो यह होगा जेँ है हाना और कितने हाँ टोटल 19 है पर 19 चलिए अब आगे चलते हैं पैरमिटर समरी में दोस्तों इसमें देखें वेट्स वेट्स का मतलब है रिग्रेशन वेट्स यह को वेरियंस वेरियंस में इंट्रसेप्ट हमारे पास कितने हैं आगे वेरियंस में प्री पेरामिटर्स की वेल्यू ही वाइंड करने पड़ती है यह जियान देना हमें और इसमें पहले हम 24 जो हमारे फिक्स पैचालने कौन कौन से हैं हमारे मॉडल में 24 देखिए 24 में एक तो यह 17 यह आ गए 17 तो यह आ गए 17 के बाद जो है हमारे जो फिक्स्ट है जिनकी वेल्यू हमें फाइंड नहीं करने हुए 17 के बाद जो है हमें 7 और चाले सेवन देखिए 17 यह ओं गया 18 यह ओं गया 19 घ्क है 19 के बाद हमारे पास जो बाकि कितने बच्चे है 19 के बाद हैं हमारे पास 5 और है जो फिक्सड हैं जिनकी वेल्यू हमें पाइणाउट नहीं करने हुए ठीक है और इसमें देखिए यह हमा standardized में एक मिन्ट यह आ गया इसके बाद देखिए 19 के बाद एक हमारे पास यह आ गया 20 21 22 23 24 कितने थे 24 यह 24 वेट्स मैं एक बाद फिर से रिपीट कर देता हूं 24 फिरिस्ट कैसे हैं देखिए 4 यह हो गई चार यह 3 यह 7 7 4 11 11 3 14 और 3 17 वह 14 तीन 17 होए यह 18 19 और एक यह 1 है 20 एक इधर 1 है 21 यह 22 और यह 23 और एक यह 24 ठीक है 24 होगा है इसे हम क्या कहते हैं जिसकी हमें value find out नहीं करना है हमें करने होती है free parameter की अब यह unlabeled इसमें से कितने हैं जिनको लेबिल लेंग किया, यह 16 है, 16 कैसे है, देखे, 3 तो यह रहे, 2 इधर 5 और 3 8, 8 रदो 10, 10 और 12, 12 के बाद 13, 14, 15, 16, तो यह 16 है, यहाँ पर होंगे 16, इनका भी लेबिल हमने नहीं किया, आब आते हैं हम Unlabeled हमार पास गोलेशों एक ही चीज है, यही देखे, एक यह आगया 1, एक ही आगया 2, और एक आटिट्न का परसुट देखे, तो 10 हमार पास गोलेशों आ यही I am Hakate, किन आगया अब यह variance किया है, variance भी समझ लेते हैं हम देखे variance यह रहा error variance term एक दो तीन यह तरीके से कितना हो गए 17, 18, 19 19 हो गए ठीक है और तो नहीं है कोई 19 कितने लिखे हैं हैं पर 19 और 3 25 तो 3 हो रहे हैं भी 19 तो हमारे पास ही आ गए 17, 19, 18, 19 और उसके बाद जो हैं हमारे पास एक इनका होगा एक इसका होगा और एक इसका 22 होगा है हमारे पास इस तरीके से ठीक है तो यह जो 22 हमारे पास total हो गए variance सबका variance आएगा attitude का भी आएगा subject norms का भी आएगा proceed bear control का भी आएगा ठीक है तो इसमें हम अब देखी दोस्तों इसके बाद जो है हमारे पास या ड़े टो टोटल 16 प्लस 22 और प्लस 3 तो 41 हो गए total हमारे इस तरीके से हम total करेंगे तो total हमारे पास 65 है अब हम आगे चलते हैं यह देखें यह जो number of distinct sample component ठीक है यह जो है हमारा term कैसे आता इसको भी अब दोस्तों इसमें जो यह हमारा computation of degree of freedom में हम देख रहे हैं ठीक है जो इसको कैसे हम निकलते हैं यह इसका यहां से हम अगर detail में चाहें तो पढ़ सकते हैं अभी हमारा जो अब्जेक्टिव है यह हमारा पास जो है है number of distinct sample moment 153 और जो number of distinct जो parameter जो हमें estimate करने हैं वो 41 करने हैं ठीक है अभी हमने देखे जो parameter हिस्टरी है इससे भी जो unlabeled हुआ ले हैं वो ही हमें values find करनी है जिसमें से तीन तो हमें regression weight करने है 16 तीन covariances 22 variances और total मिला के 41 variables को हमें find out करना तो यह यहां पर आ गया 153 minus 41 that is degree freedom 112 और का इसक्वार की value यह आ गई और जब इसको हम डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास जो value है c min की value आ जाएगी c min divided by यह देखिए है कि मिनिमाइजेशन हिस्टरी अभी इसमें हमारे पास जो है estimates देख लेते हैं तो दोस्तों यह जो है regression weight ठीक है दो तरीके से regression weight दिया है एक तो unstandard form में और दूसरा है यह देखिए standard form तो पहले हम इसका मतला समझ लें कि यह है क्या ठीक है और इसको purchase यह देखिए 81 की 1.08 यहां पर आ रही है 1.42 शायद 1.42 value हमें देख जाए कहीं यहां से estimates की value जो है 1.42 है और जो standard error है वो हमारा कितना है 0.121 अब इसमें क्या करना है यह critical ratio निकलना है तो critical ratio निकालने का देखिए यह formula भी दिया है कैसे निकालते हैं जो इसको divide कर देंगे हम 1.142 को divide के हमने 0.121 को यह कि इस formula से तो यह आगे हमारा पास 1.75 और यह जो है non significant because its P value greater than 0.05 यह वाला हमारा significant है इसके बाद यह सारे हमारे पास significant है तो यह तो हमेरे हमारे पास जो इनकी relationship है on standard जो form है वो यह है regression weight दूसरा है standardized regression weight यह देखिए इसमें purchase intention और attitude PI और attitude की जो value है 0.07 यह देखिए यहां पर कहीं होगी purchase intention and attitude purchase intention और attitude में जो standard form है पहले हम इसको लाते हैं यह देखिए यहां पर हम इसको click क्लिक क्या यह देखिए यह कितनी है purchase intention और attitude value कितनी है 0.075 लबब 0.08 यहां पर इसले 0.08 दिया है दूसरा है purchase intention और subjective norm इसकी है 0.175 यह देखिए यह value कौन सी है यह रहा 0.175 को 0.18 ले लिया है ठीक है इस तरीके से यह सारी values हमारी आ गए और यह देखिए जो attitude की है जो चार हमारे पास variable questions थे attitude के साथ उनका जो value है वो है पहले at 81 में सब की 0.7 से ज्यादा है जो कि desirable है 0.816 0.76 यह देखिए यहां से हम इसको diagram से पर सकते है 0.82.77 यह देखिए यह value 0.82.77 इसको तरीके से हमने यहां पर यह values आ गए इसी तरीके से sn1, sn2, sn3 की value भी जा गए तो यह regression weight की है दो weight है हमारे पास एक तो standard form था और एक unstandard form दोनों की value यह unstandard form वाला हमारा उपर गया और जो standard form है वो नीच चलिए हमें जो निकाली थी है तो regression weight की value देखिए हमें किस-किस की value find करनी थी parameter समर्ज में यह regression weight की 16 value है जो regression weight की values थी है हमारे पास वो देखिए 16 तो values है regression weight की parameter variable में देखिए यह regression weight की जो थी है यह तो fixed है हमारे पास unlabeled जो है एक तो 16 है और variance की 22 है total हमारे पास 41 है और तीन covariance है ख्यार्ट हमारे पास जो total value weight की वो है 40 24 तो fixed है और free parameter 16 है यह देखिए इसको हम बात कर रहे थे free parameter फिर यह parameter हमारे पास 16 है इसलिए है 16 क्योंकि यह fix है 1 इसका भी यह fix है 1 तो total 17 थी तो 17 में से जब 4 पांच में fix हो गया तो कित्वेदे 12 और 12 और 4 कित्त होगे हमारे पास 16 तो यह देखिए हमारे पास 16 जो value है इसको हम देख लेते हैं यह 16 value, unlabeled, यह 16 value कैसा है, फिर एक बार समझे लेते हैं, देखिए, यह 1, इसका 1, यह 1, यह 1, यह 1, पांच तो यह होगे जो fix है, पांच construct में, ठीक है, तो 17 में से गर हम 5 less कर लेते हैं, तो 12, और 4 यह आगा है हमारे पास, जो हमारे पास, इनका endogenous और exogenous variable के हैं, तो 12 और plus, 4 16 आगे है, ठीक है, यह 16 आगे, अब 3 covariance की value देखते हैं, कैसे आगे है, इसके बाद जो है हम covariance, यह तो standard form का है, यह covariance की attitude का subjective norm के साथ, attitude कहा है, यह हमारा है, attitude का subjective norm के साथ, एक तो इसके साथ covariance आगया, इसमें देखिए, 0.11 दिया हुआ है, अब इसमें देखते हैं, कितन 0.11 आगया है, वो standard form में नहीं है, covariance यह correlation हमारा standard form में, तो तीनों की value आगे हमार पास, subjective norm की यह देखिए, 0.026, subjective norm और इसकी 0.026 को नहीं 0.03 माल दिया, और एक value हमार पास यह आगे, 0.08 attitude और perceived की, यह देखिए, यह value हमार पास, perceived और attitude की value आगई, ठीक, covariance भी होगे हमार प system है, यह weight भी आगया हमारा regression, यह भी आगया, अब variance जो है, total 22, 22 variance कैसे हैं, इसको भी जड़ा हम समझने की कोशिश करते हैं, यह देखिए, यह standardized regression weight है, यह हमार पास आगया, variance, यह 22, देखिए, 17 तो हमारे पास question थे तो 17 तो वह होगए, ठीक, 17 के बाद, जो है, 17 के बाद, दो यह आगया, 19, जिसको में 20, 21 दिया है, वैसे 18 और 19 देते हैं, तो समझने में आसानी हो जाती, कोई बात नि, 19 और प्लस 3 यह हैं, तो total किते होगे हमारे पास, टोटल होगे हमारे पास, variance, 19 प्लस 3, 22, देखिए, यहाँ पर हम चेक करके, यह रहा देखिए, variance हमारे पास है, total 22, ठीक है, फिर यह हमने यहाँ पर देखा, कि 22 हमारे पास कैसे आये थे, यह देखिए, यह अले हैं, यह variance है, अब सारे के सारे variance हमारे पास, significant आ रहे हैं यह देखे point इसकी जो value है यह हमने कैसे निकाले critical ratio कि पिछले वाले में बताया हमने point six point seven six nine divided by point one यह देखे इस तरीके से point seven six nine divided by point one zero ठीक इसी तरीके से सभी की value हमने निकाली है और यह significant है सारी की सारी ठीक है यह तो हो गया हमारा जो interpretation है अब यह देखें जो variable इसमें जो तीन चीज़ हमें निकाली यह भी weight भी covariances भी variances भी तो जो हमें estimated जो parameter 41 वो हमने find out कर लिए अब हमें यह देखना goodness of fit goodness of fit में यह देखें goodness of fit में यह हमारे पास जो आया divide हमने किया 152 ठीक है 152 यह तरिके का chi square ही है इसको हम divide करके देख लेते हैं calculator से यह है 152 divided by 112 152.421 और divided by 112 तो हमारे पास कितने value है गई 1.36 ठीक है जो के desirable है और यह value हमारे significant और एक चीज़ जहां डखना है हमें यह जो c min divided by degree of freedom का जो ratio है यह हमें से 2 से कम होना चाहिए हाला कि कही कही जगे वह study को पर भी depend करता थी तक भी लोग ले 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 लेकिन अगर theoretically देखें है तो इसकी value 2 से कम होनी चाहिए अब हमने जो बात की थी तीन चीज़े देखें यहाँ पे ना तीन चीज़े हमने बात की थी एक तो absolute fit measures incremental fit measures और value 0.92 यह भी अच्छे है RMR ठीक है यह भी 0.08 से कम होनी चाहिए यह badness of fit index है basically और यह जो GFI, AGFI, PGFI इनकी value जो vary करते है 0 से लेकर 1 तो जितनी value 1 के करीब होगी उतना model fit होगा कहने का मतलब है कि जो observed covariance matrix की value और estimated covariance की value same है अगर यह जो value 0.94 या 0.95 से उपर आती है और perfect fit कब होगी जब यह 1 आ जाएगी जब observed covariance matrix की value और estimated covariance की matrix की value same होगी तब हमारा model perfect fit होगा लेकिन perfect fit नहीं होता है चूंकि इसमें थोड़ा सा error भी आता है इस वज़े से यह जो AGFI या AGFI की value कम है हमारा जो by default model है यह हम इसको इसको इस तरीके से interpret कर सकते हैं इसके बाद जो है RFI NFI यह देखिए सब की value 0.9 से उपर है 0.9 से उपर है TLI की टकर लेविस इंडेक्स की value 0.95 से उपर है अब एक RMSEA यह भी badness of fit है और यह badness of fit की value हमारे पास होनी चाहिए goodness of fit index की value चाहे वो हमारा increment absolute fit major so incremental fit major so या parsimonious fit major so तीनों में 0.9 से value जाते होनी चाहिए तब ही हम कहेंगे model हमारा fit है तो दोस्तों यह हमने discuss क्या है तो इसी तरीके से हम लोग इसमें और भी advanced cases होते हैं जैसे mediation की problem है moderation की problem है फिर और भी जैसे भी हमने केवल single factor का लिया है और भी कई factors हो सकते हैं तो अभी यह basic था इसके बाद हम जो है दो दूसरी higher problem से उसको touch करेंगे और उससे पहले हम चाहेंगे कि जो smart PLS है एक दो lecture हम उसके भी डाल दें जिससे idea हो जाए कि जो यह CB based हमारा MOS है और PLS based जो smart PLS है उसमें basic difference किया है और उसमें हम कैसे calculation करते हैं उसके result को कैसे interpretation करते हैं तो वह दोस्तों हम अपने जो है next lecture में करेंगे thank you very much करेंगे